मैं हूँ आपके साथ छेलेंद्र पांडे किसी व्यक्ती को बड़ा क्रोधाता है किसी व्यक्ती के मन में बुरे विचार आते हैं किसी व्यक्ती को चिंता करने की आदत होती है और किसी व्यक्ती को हर बात में घबराहट होती है ये तमाम चीजें हमारे मन से जुड़ी हुई हैं और हमारा मन बनता है हमारे आहार से हमारे शास्त्रों में कहा गया है जैसा खाओगे अन वैसा होगा मन तो आपके आहार से आपके विचारों पर कैसा प्रभाव पड़ता है और अपने आहार में बदलाव करके आप अपने विचारों को बेहतर कैसे बना सकते हैं आज इस विशे पर बात करेंगे अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको आपके कारियों में निश्चित रूप से सफलता मिलेगी सबसे पहले ये जानते हैं कि हमारे जीवन में आहार की भूमिका क्या है देखिए किसी भी जीव की मुख्य रूप से चार आवशक्ताएं हैं आहार, निद्रा, भै और मैथुन इन में सबसे ज़्यादा महत्पूर होता है आहार आहार से शरीर का निर्माण होता है और शरीर का विकास भी होता है आप भले ही खाद्य पदार्थों से आहार न लें आप खाने से आहार ने लेंगे पानी से लेंगे, सूरी से लेंगे, कही न कहीं से आपको उर्जा लेनी ही पड़ेगी बिना उर्जा के जीवन की लंबे समय तक कल्पना नहीं की जा सकती इसलिए किसी न किसी तरीके से आपको उर्जा लेनी पड़ेगी किसी न किसी तरीके से आपको आहार लेना पड़ेगा अब ये जानते हैं कि किस प्रकार से आहार हमारे उपर असर डालता है देखिए शरीर के मानसिक स्तर का निर्माड विभिन तरीकों के कोशों से होता है जो आपका मन बनता है वो अलग-अलग कोश से बनता है इनमे एक कोश होता है अन्नमय कोश इस कोश की शुद्धी के बिना आप मन की शुद्धी तक नहीं जा सकते आहार से ही हमारी कोशिकाओं का निर्माड होता है और फिर उन्ही कोशिकाओं से हमारे शरीर में रस का छरण होता है हमारे सेल्स बनते हैं, हमारी कोशिका बनती है रस से हमारे सोच में, हमारे विकास में परिवर्तन आता है जिस तरह का आहार हम ग्रहन करते हैं उसी तरह का व्यवहार और विचार हमारे अंदर उत्पन्न होता है नौन्वेज खाना खाने से अलग तरह का विचार होगा और शाकाहारी भूजन करने का विचार अलग तरीके का होगा ये बात समझिए हम यह नहीं कहते कि आप नौनवेज खाईए या ना खाईए वो आपका अपना विशह है लेकिन यह जाने रहिए कि आपके मन में जो विचार हैं वो आहार से संबंद रखते हैं मान साहारी जीव का व्यवहार और काहारी जीव का व्यवहार आप समझ सकते हैं एक शेर का व्यावार और एक गाय के व्यावार में जमीन आस्मान का अंतर होता है इस बात को समझिए अब ये जानते हैं कि किन चीजों को हम सात्विक आहार नहीं कह सकते प्याज, लहसन, सर्सों का साग, मश्रूम, मान्स मचली, मादक पदार्थ, दब्बा बंद खाद्य पदार्थ, बासी खाना इनको आप सात्विक नहीं कह सकते किन चीजों को सात्विक आहार मान सकते हैं? सभी प्रकार की अनाजें, दाल, दूद और इससे निर्मित पदार्थ, सभी प्रकार की सबजियां, फल और मेवे, इनको आप सात्विक कह सकते हैं अब ये जानते हैं कि किस तरह के स्वभाव को बेहतर करने के लिए, किस तरह का आहार ग्रहन करना चाहिए अगर आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं, भावुक हैं, तो गुड़ और मीठी चीजें खाईए, रोटी खाईए, बासी खाना मत खाईए अगर आप बहुत ज़्यादा क्रोधी हों, तो प्याज, लहसन, मांस, मचली, मदिरा से परहेच कीजिये अगर आपको तनाव पालने की आदत हो, तो दूद और दूद से बनी हुई चीजें ग्रहन कीजिये मश्रूम और कंद, कंद माने जैसे आलू, ये ना खाएं, तो बहतर होगा अगर आप स्वास्त से शरीर से परेशान हैं, तो ज्यादा से ज्यादा सबजियां खाईए, अनाज कम खाईए अगर आप बुरे विचारों से परेशान हैं, तो क्या नहीं खाएंगे? मांस, मचली, प्याज, लहसन ना खाएं, और मसूर की दाल से भी परहेच करें